तो दोस्तों RBSE board Ajmer sessional mark 2023 कक्षा दसवीं और कक्षा बारहवीं को लेके हमारे स्कूल साथियों के सामने कई तरह की नई समस्याएं आ रही हैं कि हमने स्टूडेंट के सेशनल मार्क वो भर दिए लास्ट डेट से पहले, लेकिन हमने सेशनल मार्क को लॉक नहीं किया, तो क्या हमारा डाटा लॉक हो चुका है या नहीं, इसको लेके काफी बड़ा संशय है वो बना हुआ है। काफी स्कूल साथी हैं वो कंफ्यूज भी हैं। तो सेशनल मार्क को लेके जो जो आपके सामने समस्याएं आ रही हैं फिलहाल, उनके बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं और उनका समाधान है वो भी आपको बताऊंगा। इसलिए जो वीडियो है वो हमारे स्कूल साथियों के लिए बड़े ही काम की होने वाली है। वीडियो के साथ वो आप बने रहे। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI और आप देख रहे हैं Raj school help YouTube channel. तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है, RBSE बोर्ड अजमेर कक्षा दसवीं और कक्षा बारहवीं सेशनल मार्क 2023 का डाटा लॉक करने की जो लास्ट डेट थी वो 30 मार्च 2023 थी। अब इस डेट तक है कुछ साथियों ने तो डाटा लॉक कर दिया और कुछ ने यहां पे डाटा लॉक नहीं किया, लेकिन यहां पर एक नई समस्या है वो शुरू हो गई। जो जो समस्याएं हमारे स्कूल साथियों के सामने आ रहे हैं उनको एक एक करके अपन बात करते हैं और समाधान आपको यहां पे बताता हूं। दोस्तों देखिए, पहली समस्या हमारे स्कूल साथियों के सामने ये आ रही है, फिर उनका ये सवाल है कि हमने लास्ट डेट तक है हमारे सभी स्टूडेंट का जो सेशनल मार्क है वो फिल कर दिए, चाहे वो कक्षा दसवीं के हो या फिर कक्षा बारहवीं के हो, लेकिन हमने डाटा लॉक नहीं किया, तो क्या हमारा डाटा लॉक हो चुका है या नहीं हो चुका है? तो दोस्तों आपको यहां पे जानकारी देना चाहूंगा, नो टेंशन, क्योंकि सारा काम है नए पोर्टल पर है वो ऑटोमेटिक हो रहा है। इस बारे में जब से ये समस्या हमारे सामने आई थी तो संबंधित जो प्रोग्रामर महोदय उनसे भी हमारी पहले बात हुई थी, तो उन्होंने बिल्कुल साफ-साफ ये बोला था कि जिन्होंने लास्ट डेट तक डाटा लॉक नहीं किया है और जिन्होंने सेशनल मार्क भर दिए हैं तो उनका डाटा है वो ऑटोमेटिक है वो लॉक हो चुका है। अब आप इसे वेरीफाई कैसे करोगे? तो देखिए दोस्तों, आपको क्या करना है कि जहां से अपन प्रिंट लेते हैं ना सेशनल मार्क का, वो प्रिंट आपको लेना है और प्रिंट लेने के बाद देखिए यहां पर बार कोड आपको देखने को मिलेगा और साथ साथ में यहां पे डाटा लॉक डेट भी आपको यहां पे वो दिखाई देगी। यदि आपके सेशनल मार्क पे प्रिंट वाले जो पेपर है उस पे बार कोड आ रखा है, इसका मतलब है कि आपका डाटा वो पूरी तरह से लॉक हो चुका है। अब आपको कोई टेंशन यहां पे नहीं लेनी है, ठीक है। इसके अलावा यहां पे दूसरा सवाल ये स्कूल साथियों का कि यहां पे देखिए हमने लास्ट डेट तक है कुछ स्टूडेंट का तो यहां पे सेशनल मार्क भर दिया और कुछ का नहीं भरा, तो क्या हमारा डाटा लॉक हुआ है या नहीं हुआ, या फिर से हमें सभी स्टूडेंट के हैं सेशनल मार्क भरने पड़ेंगे या नहीं भरने पड़ेंगे। तो दोस्तों आपको यहां पे जानकारी देना चाहूंगा, फॉर एग्जांपल जैसे आप मान लीजिएगा कि आपकी कक्षा के अंदर है दस स्टूडेंट, इन 10 स्टूडेंट में आपने 8 के तो सेशनल मार्क भर दिए और 2 के आपने नहीं भरे और लास्ट डेट तक आपने डाटा लॉक नहीं किया। तो देखिए डाटा तो आपका वैसे भी लॉक है वो हो चुका है, लेकिन यहां पर 2 स्टूडेंट के आपको जो सेशनल मार्क है वो भरने पड़ेंगे, न कि बाकी 8 के। अब इसके लिए आप क्या करोगे, देखिए इसके लिए आपको यहां पे <clears throat> एक चालान है वो जनरेट करना पड़ेगा। सबसे पहले जिन स्टूडेंट का आपको यहां पे सेशनल मार्क भरना है, ये आप पता कर लीजिएगा। जो प्रिंट प्रीव्यू आप देखोगे ना उसमें पूरी जानकारी आपको यहां पे दिखाई देगी। हर एक स्टूडेंट के आगे सेशनल मार्क भरे हुए आपको मिल जाएंगे। अलग-अलग स्टूडेंट के अलग-अलग सब्जेक्ट के आधार पर आपको एक एक करके वो वेरीफाई करना। अब जिस सब्जेक्ट में जिस स्टूडेंट के यहाँ पे रोल नंबर या सॉरी जो मार्क्स हैं वो ऐड नहीं है, प्रिंट प्रीव्यू के अंदर नहीं आ रहे हैं, तो इसका मतलब है उनके मार्क फिल नहीं हुए। तो ऐसे इन सभी स्टूडेंट के नंबर हैं आपको यहाँ पे ऐड करने पड़ेंगे और चालान आपको जनरेट करना पड़ेगा। अब जिन साथियों को यही नहीं पता है कि नंबर कैसे ऐड किए जाते हैं, तो भैया इसके लिए हमने अलग से वीडियो बनाई है, 2-4 दिन पहले ही बनाई है, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके वो देख लीजिएगा और करेक्शन कर लीजिएगा। अब जैसे आपने यहाँ पे चालान बना लिया, चालान बनाने के बाद आपको नजदीकी ई मित्र पे जाना है, वहां पे आपको चालान जमा कराना है और चालान जमा करवाने के बाद पुनः वापस उसी पोर्टल पे आपको आना है और उन नंबर को आपको यहाँ पे जैसे आप चालान जमा कराओगे ना तो उन उन नंबर का डाटा वो अनलॉक हो जाएगा, आप आराम से उनके सेशनल मार्क वो भर सकते हैं। लेकिन यहां पर भी हमारे स्कूल साथियों के सामने एक समस्या आ गई और समस्या ये है कि जैसे हम ई मित्र वालों के पास जाते हैं तो भैया वहां पे ई मित्र वाला बिल्कुल साफ-साफ मना कर देता है कि हमें इस बात की जानकारी नहीं है, ऐसा कोई ऑप्शन है हमारे ई मित्र पे अवेलेबल नहीं है जहां पर अपन आरबीएसई बोर्ड के है ये चालान है वो जमा कर सके। हालांकि ये समस्या सभी मित्र वालों की नहीं है, जिनको जानकारी का अभाव है ऐसे को यहाँ पे समस्या है। और यहाँ पे देखिए जब भी अपन चालान प्रिंट करते हैं तो यहाँ पे चालान की 4 कॉपियां निकलती हैं, तो एक कॉपी पे यहाँ पे लास्ट में लिखा हुआ बैंक प्रतिलिपि। अब इस बैंक प्रतिलिपि को देख के या पढ़ के है ई मित्र वाले कंफ्यूज हो जाते हैं, स्कूल साथी हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि भैया ये चालान तो है बैंक में जमा कराना है, ई मित्र में थोड़ी करवाना है। नहीं दोस्तों ऐसा नहीं है, क्योंकि बोर्ड जब भी कोई प्रपत्र तैयार करता है तो बैंक को आधार मानते हुए करता है। तो ऐसे में यहाँ पे बैंक प्रतिलिपि इसलिए लिखा हुआ, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको बैंक में ही जमा कराना पड़ेगा, ये जो चालान है आपको ई मित्र में ही यहाँ पे जमा कराना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए ई मित्र वालों को आपको ये बोलना है कि भैया आप अपने ई मित्र में जाओ, ठीक है, जो भी एप्लीकेशन जहां पे आप डिपॉजिट करते हो किसी डिपार्टमेंट में वो एप्लीकेशन सर्च करो, आपको आरबीएसई बोर्ड से आपको सर्च करना है या फिर बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन के नाम से सर्च करना है। जैसे आप यहां पे सर्च करोगे तो लास्ट में यहां पे देखिए सेशनल मार्क का एक लिंक है उनको दिखाई देगा, ठीक है, उस पर क्लिक करो, चालान नंबर डालो और जितने का अमाउंट है जमा कर दो, बस आपका काम हो गया।
चालान जमा कराने के बाद ई मित्र का ठप्पा आपको जरूर लगाना, इस बात को आपको ध्यान रखना, वरना बाद में अगर समस्या आ जाती है तो आप यहाँ पे फंस सकते हो, आपको दो बार पैसा वो यहाँ पे लग सकता है। अब चालान जमा होने के बाद वापस आपको पोर्टल पे आना है और एक एक करके स्टूडेंट के आपको नंबर है यहाँ पे भरने। कुछ साथियों का यह भी सवाल था कि सर हमने सभी जो स्टूडेंट हैं उनका डाटा हमने लो की नहीं किया और ना ही सेशनल मार्क भरे, तो अब क्या करें? तो भैया अब तो आपको प्रति स्टूडेंट के यहाँ पे 6 अप्रैल तक तो पचास रुपए और उसके बाद 13 अप्रैल तक 100 रुपए आपको जमा कराने पड़ेंगे। मैक्सिमम पहले आपको ज्यादा से ज्यादा पांच हजार रुपए का चालान और फिर ये जो आगे 6 अप्रैल के बाद है दस हजार का चालान है आपको जमा कराना पड़ेगा। तो सारे ही स्टूडेंट का डाटा है वो एक बार अनलॉक हो जाएगा। तो भैया ये तो आपको काम है वो करना पड़ेगा, क्योंकि बहुत हमारे जो साथी हैं इसको लेके न जाने कितने इंस्टाग्राम पे मेरे पास मैसेज आ गए, कितने मेल आ गए, मैं तो उनका रिप्लाई करते करते थक गया और हार के आपके लिए वीडियो बना रहा हूं। अगर इसके अलावा भी आ, आपका कोई और सवाल है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। और कुछ साथियों का यह भी सवाल था कि सर सेशनल मार्क फिल करने के बाद हमें डॉक्यूमेंट है जो भरे हुए सेशनल मार्क वो कहां जमा कराने? अरे भैया कहीं पर भी जमा नहीं करवाने। अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हो तो मैं हर बार जब भी आरबीएससी बोर्ड की वीडियो बनाता हूं सेशनल मार्क को लेके तो उसमें इस प्रकार की मैं जानकारी देता रहता हूं। कहीं पर आपको जमा नहीं कराने, बस अपने स्कूल के रिकॉर्ड के लिए उसे सुरक्षित रखना है, कॉन्फिडेंशियल चीज है ये, आपको पब्लिक आपको नहीं करना है। और आवश्यकता पड़ने पर है बोर्ड है आपसे ये नंबर है वो मांग सकता है, ये कब मांगेगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। अगर यहाँ पे कोई इश्यू होता ना तब ये मांगता है, वैसे आपको सुरक्षित अपने स्कूल के रिकॉर्ड में वो रखना है। इसके अलावा यदि कोई सवाल है तो कमेंट कर देना। और भैया सेशनल मार्क को लेके जो मैंने यहाँ पे आपको समाधान बताए हैं, इनके अलावा यदि कोई सवाल है तो आप मुझे पूछ सकते हो, अन्यथा यार कमेंट मत कीजिएगा, क्योंकि एक ही चीज को बार-बार बताना अच्छा नहीं लगता है। बहुत सारे स्कूल साथी हैं वो जुड़े हुए हैं, बार-बार वो मुझे उलाना भी ये देते हैं कि RAJ GURU JI एक ही चीज को बार-बार आप हमें बता रहे हो, थोड़ा सा ठीक नहीं है। तो समझो आप इस लाइन के हो, तो बाकी जो साथी के अलावा और कोई समस्या है तो आप मुझे बता सकते हो। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों में भी है वो शेयर कर देना। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।